सर आज फोकस
PI Industries, ये है वो स्टॉक्स जहाँ पर आपके लिए खरीदारी करने की राय फ्यूचर्स में अड़तीस सौ पचास का स्टॉप लॉस है और टारगेट जो बनेंगे उनचालीस सौ पचास, उनचालीस सौ पचासी, three nine eight five, four zero two zero, चार हज़ार बीस, ये सारे फ्यूचर्स के लेवल दे रहा हूँ।
जी।
और ख़रीदने की राय इसलिए नेहा कि नंबर्स बहुत ही स्ट्रॉन्ग आए, हर एक पैरामीटर्स पर बहुत तगड़े नंबर्स आए हैं और मजबूत है, मतलब आप जिस हिसाब से देखें।
हम्म। कोर्स
और सबसे बढ़िया बात यह है कि आगे के लिए जो आउटलुक दिया है, गाइडेंस है बहुत बढ़िया, अठारह बीस परसेंट की रेवेन्यू ग्रोथ की बात कर रहे हैं और मार्जिन साढ़े चौबीस परसेंट है, जो उम्मीद से बेहतर आए, इसमें भी और इम्प्रूवमेंट हो सकता है।
अच्छा।
तो ये एग्रोकेमिकल कंपनी में बेस्ट रिजल्ट है अभी तक जितनी कंपनियों के नंबर्स आए, और जिनके ख़राब आ रहे वही नहीं घट रहे, ठीक है, तो इसके बढ़ने का स्कोप तो है।
सो फार हम्म।
तो ये मेरा स्टॉक ऑफ The Day.
ठीक है।
उसके बाद मेरे स्टॉक ऑफ The Day में एक फार्मा पेयर दे रहा हूँ मैं आपको, जोड़ी, हाँ बहुत इंटरेस्टिंग है।
अच्छा जोड़ी। हम्म।
पहला है शॉर्ट करने की राय, बेचने की राय है granules में। मतलब granules को भी मेहनत तो काफ़ी लगी थी इतने ख़राब नंबर देने में, आसानी से इतने ख-, ख़राब रिजल्ट आते नहीं है।
हम्म। ओके।
ये तो फार्मा शेयरों के अच्छे दिन चल रहे हैं, पॉलिटिक्स वाले नहीं, हम मार्केट के हिसाब से बोल रहे हैं अच्छे दिन। तो ये फार्मा शेयरों के जो अच्छे दिन चल रहे हैं वो बचा लेगा, नहीं तो अगर इस नंबर पे तो आठ दस परसेंट घटने जैसा शेयर है। लेकिन मुझे पता घटेगा नहीं, क्योंकि फ-, अ, दो रीजन है, एक तो फार्मा के दिन अच्छे चल रहे हैं, दूसरा ये कि ये अकेला फार्मा शेयर है जिसने परफॉर्म नहीं किया।
ओके।
तीन महीने में सिर्फ पाँच परसेंट बढ़ा है, बाकी फार्मा शेयर पचास पचास परसेंट बढ़ गए, ये पाँच बढ़ा है, पूरे साल भर में वहीं का वहीं है, हफ्ते भर में वहीं का वही है, कुछ करता ही नहीं है, ऐसा है। सो अब आज जो नंबर्स हैं उसके दम पर कमज़ोर हो सकता है। तीन सौ तीस के स्टॉप लॉस से बेचना है, तीन सौ तेरह, तीन सौ दस तक आ सकता है। नंबर्स बहुत ही ढीले डाले हैं, मामला ऐसा है कि अब आगे वापस प्रो-, प्रोग्रेस कब से आएगी इनकी वो भी समझ नहीं आ रहा।
हम्म।
सिर्फ एक ही राय है, बहुत ज़्यादा गैप से खुल जाए तो शॉर्ट ना करें।
अच्छा।
हाँ, रीजन ये कि फार्मा में फैंसी और दूसरा ये चला हुआ स्टॉक नहीं, एक तो बहुत भागा हुआ और ख़राब नंबर देना तो पिटाई हुआ, तो ये भी हो सकता है खुल गैप से बहुत खुले और खुल के रिकवर हो जाए, फ्लैट भी बंद हो जाए तो बड़ी बात नहीं। तो इस पर ट्रेड करने के पहले आपको बहुत कॉशियसली करना पड़ेगा, गैप ना मिले तो ही करना, अदरवाइज नहीं।
इसका जोड़ीदार?
जोड़ीदार है Abbott.
ओके।
Abbott में वैसे ट्रेडर्स स्टॉक है नहीं, लेकिन नंबर्स बहुत बढ़िया आए हैं, मतलब इतने बढ़िया नंबर्स हैं और, अ, ऑपरेशनली बहुत ही स्ट्रॉन्ग परफॉर्मेंस दी है हर एक तरीके से।
अच्छे रहे हैं।
अ, जो मुझे पसंद आया है वो इनके एक तो जो न्यू लॉन्चेज इन्होंने किए हैं वो बजाय लगातार इनकी पाइपलाइन मजबूत है और आगे के लिए भी पाइपलाइन बहुत स्ट्रॉन्ग दिख रही है। तो सिर्फ ये क्वार्टर नहीं, आगे भी नंबर्स अच्छे आएंगे। तो बड़ा स्टॉक है, ट्रेडर्स ट्रेडिंग वाला स्टॉक है नहीं। तेईस आठ सौ के स्टॉप लॉस से खरीदना है, चौबीस चार सौ, चौबीस छः सौ के टारगेट के लिए। मैं सोचा एक दो टारगेट और दूं, लेकिन जगह ही निकाल रखेंगे <laughs> पाँच पाँच डिजिट में। अब दो, हाँ, ये दो, दो लेटर वाला होता तो तीन चार आ जाते टारगेट, इसलिए और भी आगे जा सकता है, लेकिन जगह नहीं थी इसलिए टारगेट नहीं रखे।
Five digit numbers. Okay, so that
तो जो हो ऑनेस्टली बता देना चाहिए, इसमें क्या है तो।
ठीक है, ये, ये हाँ हाँ।
सो Abbott को लेके अच्छा खासा कन्विक्शन है यहाँ पे। ओके चलिए, ये तो बात हो गई सर के स्टॉक ऑफ The Day की। PI Industries और Abbott खरीद के चलने की रिकमेंडेशन है फ्यूचर्स में और ग्रैन्यूल सेल करने की रिकमेंडेशन सर की तरफ से आई है।